Lahore smart city में जब से two point six seven marla commercial और छः मरला कमर्शियल लॉन्च हुआ है, तो सबसे ज़्यादा जो मेंबर्स की तरफ सवाल पूछे जाते हैं वो होते हैं प्लॉट की डायमेंशन के लिहाज से कि इन प्लॉट की डायमेंशन कितनी है। नंबर वन, यानी डायमेंशन से मुराद है कि फ्रंट कितना है, डेप्थ कितनी है प्लॉट की। नंबर टू कि इन प्लॉट पर Construction कितनी परमिसेबल है। एंड नंबर थ्री कि इन प्लॉट को लोकेट कहाँ पे किया जाएगा, क्योंकि हर एक कमर्शियल प्लॉट की सारी वैल्यू है उसकी Location बेस्ड। अगर आपका कमर्शियल प्लॉट है किसी अच्छी जगह पे, किसी मेन रोड पर, बड़े रोड पर है, तो डेफिनेटली उसकी वर्थ में five fold, six fold, seven fold यानी कि दस गुना तक इजाफा हो सकता है। और किसी छोटे रोड पे है तो डेफिनेटली वो डिमांड में इतना नहीं आता, क्योंकि कमर्शियल के लिए हमेशा चाहिए होती है पार्किंग स्पेस और बाकी चीज़ें, और दूसरी हाइट। क्या आप कमर्शियल प्लॉट लेते हैं तो उसके ऊपर हाइट कितनी परमिसेबल है, कितनी हाइट पे आप Construction कर सकते हैं, उस लिहाज से सवाल पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ढाई मरला कमर्शियल का साइज़ क्या होगा और छः मरला कमर्शियल का साइज़ क्या होगा। जो two point six seven marla commercial है उसका साइज़ होगा ट्वेंटी बाई थर्टी, यानी twenty feet front, thirty feet depth होगी। स्क्वायर फीट में बात करें तो उसका बनता है तकरीबन सिक्स हंड्रेड स्क्वायर फीट, और यार्ड्स में बात करें सिक्सटी सेवन स्क्वायर यार्ड्स का प्लॉट बनता है two point six seven marla commercial का। अब इसमें आता है दूसरा सवाल कि इसकी Location कहाँ पे होगी, यानी कि two point six seven marla locate कहाँ पे करेगा। टू पॉइंट सिक्स सेवन मरला जो होगा वो सब सेक्टर मार्केट में होगा। जैसे कोई ब्लॉक होता है, पाँच मरला की कटिंग्स हैं या दस मरला कटिंग्स हैं, जो छोटी कटिंग्स होंगी वहाँ पे, यानी कमर्शियल प्लॉट जो ग्रॉसरी मार्केट होगी वहाँ पे, वो definitely two point six seven marla commercial की होगी। चार मरला कमर्शियल की यहाँ पे मार्केट नहीं होगी। चार मरला कमर्शियल जो मेन रोड पे या सेपरेट मरकज़ बना के उनके उनको वहाँ पे एलोकेट किया जाएगा। ढाई मरला कमर्शियल सेक्टर मार्केट का प्लॉट होगा। परमिशन इस पे जो Construction की है वो है टू पॉइंट सिक्स सेवन मरला पे ग्राउंड प्लस टू की, यानी बेसमेंट, ग्राउंड, फर्स्ट और सेकंड, टोटल आप चार फ्लोर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। और Construction की कॉस्ट हर बंदे को पता है आजकल Construction की कॉस्ट क्या है, तो उस लिहाज से देखा जाए तो आपकी बहुत ही अच्छी और फिजिबल इन्वेस्टमेंट बनती है बड़े कम पैसों में। यानी कि कम पैसों से मुराद ये है कि अगर मैं इसका नेबरहुड से मैं इसकी सेपरेट वीडियो बना दूंगा, नेबरहुड से कमर्शियल का रेट लगाया जाए तो रेट क्या बनता है, तो इस लिहाज से कमर्शियल की वैल्यू जो दी जा रही है वो अब एक्चुअली वो आपकी वैल्यू करती है, चीज़ वर्थ करती है अगर आप उसको बाय करते हैं। इवन दो कुछ ओन के साथ भी है, लेकिन ओन के साथ ही वर्थ करती है, क्योंकि आपके पास प्रॉपर्टी चार साइड से मेन पब्लिक रोड के साथ एक्सेसिबल है, यानी कि जी टी रोड के साथ, लाहौर ईस्टर्न बाईपास के साथ, सियालकोट मोटरवे के साथ, और इसके अलावा Lahore Islamabad motorway M two के साथ और एम इलेवन के साथ, यानी सियालकोट लाहौर मोटरवे। तो ये चार पब्लिक Location के साथ, इसलिए वर्थ ज़्यादा है। छः मरला कमर्शियल की बात करें तो छः मरला कमर्शियल जो उसका साइज बनेगा तीस बाय पैंतालीस, तीस feet front, forty five feet depth. इस तीस बाय पैंतालीस स्क्वायर फीट में जो यार्ड्स में बात की जाए तो हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है। Construction में इसमें पर्क्स हैं, यानी इसकी और आठ मरला की हाइट जो है वो सेम होगी। मोस्ट प्रॉब्ली आठ मरला और छः मरला कमर्शियल प्लॉट आगे पीछे होंगे, यानी कि फ्रंट और बैक वाली साइड पे होंगे, और दोनों कमर्शियल प्लॉट जो होंगे मेन रोड्स पे होंगे। और दूसरी प्रोबेबिलिटी ये है कि कमर्शियल प्लॉट को किसी मरकज़ में रखा जाएगा छः मरला के, क्योंकि अच्छे प्लॉट्स हैं। और लाहौर का अक्टूबर दो हज़ार बाईस में लाहौर डाउनटाउन के नाम से प्रोजेक्ट लॉन्च होगा, जिसमें इनकी Location एलोकेट की जाएगी, यानी यहाँ पे सिर्फ कमर्शियल मार्केट होगी, यानी कमर्शियल सेक्टर होगा, वहाँ पे इसको एलोकेट किया जाएगा। तो छः मरला कमर्शियल और ढाई मरला कमर्शियल की Location प्लस इसकी जो हाइट है, हाइट इसकी आठ मरला के से कंपेरेबल इसलिए होगी कि आठ मरला प्लॉट पे ग्राउंड प्लस फाइव की परमिशन है, यानी बेसमेंट, ग्राउंड, मेजनाइन और ऊपर पांच फ्लोर कर लें तो आपको ग्राउंड प्लस मेजनाइन के साथ यही चार फ्लोर ऊपर ऐड कर लें तो छः मरला कमर्शियल में भी इतनी ही हाइट मिलेगी। तो अगर कोई प्लॉट ज़्यादा वर्थ करता है, यानी कि अगर रेजिडेंशियल प्लॉट्स में देखें तो पाँच मरला बहुत फेवरेट होता है। क्यों फेवरेट होता है? क्योंकि वो छोटी कैटेगरी का प्लॉट होता है। तो कमर्शियल में देखा जाए तो छः मरला और आठ मरला ऑप्टिमल फेवरेट होंगे, दोनों की जो फ्रंट है और प्लस जो हाइट है दोनों सेम है, तो इसलिए दोनों की वर्थ बनती है। So this was it from today. अगर आपको लाहौर स्मार्ट में Booking के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।